नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज का ये वीडियो पूरे भारत की anganbadi सेविका सहायिकाओं के लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है, इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि 8 जनवरी से लेकर 14 जनवरी 2022 के बीच एक कार्यक्रम आयोजित होने वाला था, जिस कार्यक्रम का नाम था स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा। ये एक नया अपडेट आया हुआ है कि इस कार्यक्रम को फिलहाल के लिए स्थगित कर दिया गया है और इस वीडियो हम लोग जानेंगे कि जो ये कार्यक्रम होने वाला था इसको स्थगित क्यों किया गया है, इसका कारण क्या है, इसकी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। जैसे कि इसके regarding ministry of women and child development Bharat सरकार की तरफ से एक पत्र जारी हुआ है, जिस पत्र में इसका पूरा कारण बताया गया है, किस कारण से इसको रद्द किया गया है। और जैसे कि इस कार्यक्रम में जो anganbadi बहनें, parents and guardians and agency representative, जो भी लोग इस कार्यक्रम में हिस्सा लेने वाले थे, वो पिछले कुछ दिनों से काफ़ी सारी तैयारियाँ कर चुके थे, लेकिन अभी जो नया अपडेट मिला है, ये कार्यक्रम है, इसको स्थगित कर दिया गया है। तो इसी के बारे में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो काफ़ी यूज़फुल है आप सभी के लिए, आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि हमें मोटिवेट मिलती रहे और हम आपके लिए इस प्रकार की नई नई जानकारियाँ लेके आते रहे। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं कि भारत सरकार महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की तरफ से इस पत्र को जारी किया गया है। इस पत्र को जारी करने का जो तिथि है वो 30 दिसंबर 2021 को ही जारी किया गया था। यहाँ पे देख सकते हैं डियर चीफ सेक्रेटरी, तो इस प्रकार के जो पत्र हैं वो राज्य के सभी चीफ सेक्रेटरीज को भेजे गए हैं। Please refer to Ministry of Women and Child Development's earlier communication regarding organisation of the Swasth Balak Balika Spardha to mobilise sustained community participation for health and nutrition issues in the country from eight January to fourteen January two thousand twenty. यानी कि कहने का मतलब है कि ये जो स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा 8 जनवरी से लेकर 14 जनवरी 2022 के बीच होने वाला था, ये इस कार्यक्रम को अभी फ़िलहाल के लिए पोस्टपोन किया जा रहा है, यानी स्थगित कर दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ministry of women and child development की तरफ से लेटर जो जारी हुआ है उसमें इसको स्थगित कहे जाने की बात कही गई है। यहाँ नीचे जानेंगे कि इसका जो कारण है वो क्या है। Keeping in mind current scenario of COVID nineteen cases in the country and related health concern for the children of zero to six age group. तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इसका कारण दिया गया है वो कोविड नाइन्टीन केसेस को स्थिति को देखते हुए इस कार्यक्रम को स्थगित किया गया है। जैसे कि ये जो कोविड नाइन्टीन केसेस हैं, जो तीसरा लहर है, वो उस तीसरे लहर में बच्चों पे काफ़ी ज़्यादा प्रभाव डाल रही है। इसी को ध्यान में रखते हुए इस कार्यक्रम को फ़िलहाल के लिए स्थगित कर दिया गया है। इस लेटर में कहा जा रहा है कि जो इस कार्यक्रम में हिस्सा लेने वाले थे लायंस क्लब और जो सेविका सहायिका एंड पेरेंट्स एंड गार्जियंस थे, उनको यहाँ पे लेटर के माध्यम से आभार व्यक्त किया जा रहा है। उनके द्वारा जो जो कोशिश थी वो काफ़ी सराहनीय कोशिश है। इस पत्र में इस प्रकार की जानकारियाँ दी गई है। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे we would like to express your warm gratitude for all your sincere efforts and participation made for so for this nation wide S B B S campaign and those contributing to vision of honourable prime minister for Suposhit Bharat. ये जो राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम होने वाला था और इस कार्यक्रम में आप लोगों का जो एफर्ट्स था वो काफ़ी सराहनीय था। The new dates of organising S B B S camp would be in time to you in due course of time and well in advance to remobilise the resource and the make contributing efforts of ensure grand success of with regards. यानी कहने का मतलब है अब जो इसकी नई तिथि होगी इसके बारे में आपको ससमय जानकारी दे दी जाएगी। यहाँ पे नीचे देख पाएंगे कि इसका जो कॉपी है वो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इस प्रकार की जो कॉपी है वो पूरे स्टेट में भेजी गई है कि ये जो कार्यक्रम है उसको अभी फ़िलहाल के लिए स्थगित कर दिया गया है। हालांकि icds विभाग की तरफ से अभी इसका लेटर जारी नहीं हुआ है, इसके रिगार्डिंग भी एक लेटर जारी होगा जिसके बारे में आपको ससमय जानकारी मिल जाएगी। वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को सभी anganbadi बहनों के साथ शेयर जरूर करें ताकि उनको भी इस कार्यक्रम के बारे में पता लग सके कि ये जो कार्यक्रम है वो अभी फ़िलहाल नहीं होने वाला है। तो आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।